मित्रों नमस्कार, मैं हूं आपका फ्रेंड Kamal Nandlal और मैं आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं आपके ही अपने चैनल Kamal Nandlal पर, यूट्यूब, आईजीटीवी नेटवर्क और फेसबुक पेज पर। सबसे पहले आपसे निवेदन, आपसे आग्रह है, आपसे रिक्वेस्ट कि चैनल अभी अपने नए फॉर्म में है तो उसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें, इसे आगे ले जाएं, ताकि जो हम बहुत रिसर्च करके, मेहनत कर कर ये जो ज्ञान आपके लिए लेकर आते हैं ये दूसरों तक पहुंच सके। इसमें हाथ बटाएं और चाहे आप YouTube पर देख रहे हों तो भी उसे आप अपनी कम्युनिटी में शेयर कर सकते हैं, फेसबुक अपने पेज पर, अपने प्रोफाइल पर या मैसेंजर पर शेयर कर सकते हैं। आप इसे व्हाट्सएप पर भी शेयर कर सकते हैं, आप इसे किसी भी कम्युनिटी में शेयर कर सकते हैं, आप चाहें तो लिंक्डइन पर, किसी पर भी। और शेयर से पुण्य का काम होगा। ये जो नॉलेज है इससे आपके जीवन में तो सकारात्मकता आएगी ही आएगी। साथ बसात के अंदर ये नॉलेज, ये जो ज्ञान है, ये किसी के जीवन से दुख, दुर्भाग्य और दरिद्रता को भी मिटाएगा, कितने बड़े पुण्य का काम करेगा। आपका एक शेयर, शेयर ज़रूर करें, बेल आइकन ज़रूर दबाएं, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। आज हम एक नए विषय के साथ हैं और विषय भी बहुत खास है। सेगमेंट है शकुन अपशकुन और हम लेकर आए हैं एक विशेष विषय, क्या कुत्ते का रोना देता है मृत्यु का संकेत? आपने सुना ही होगा ना, बड़े बुजुर्ग कहते हैं कि कुत्ता रो रहा है, बहुत बड़ी अशुभता है, इसको यहाँ से भगाओ। कुछ लोग बेचारे को पत्थर मार देते हैं, हुँ? कुछ लोग आवाज़ें निकाल करके भगा देते हैं उसे। इस प्रोग्राम में हम तीन सेगमेंट लेंगे छोटे छोटे। एक होगा जनश्रुति, यानी कि लोगों की क्या मान्यता है। एक देखेंगे हम पशु मनोविज्ञान से। क्या आप जानते हैं पशु मनोविज्ञान, एनिमल साइकोलॉजी एक अलग सब्जेक्ट है और उसके अंदर भी एक डेरिवेटिव सब्जेक्ट है जिसे कहते हैं dog साइकोलॉजी। इसके माध्यम से भी देखेंगे और शकुन अपशकुन शास्त्र क्या कहता है इस माध्यम से भी हम देखेंगे, कितना शुभ और कितना अशुभ। तीनों पहलू आपके सामने रखूंगा मैं। कुत्तों को रोता सुनकर सबकी हालत खराब हो जाती है। सही बात तो यह है, है ना। सब ये सोचकर परेशान हो जाते हैं कि कुछ अनिष्ट होने वाला है, कुछ अशुभ होने वाला है, ये तो अपशकुन है। कुत्तों का रोना हम बहुत अशुभ भी मानते हैं और बिना कारण ये जाने कि कुत्ते के रोने का क्या कारण है, है ना। देखिए, अब जनश्रुति क्या कहती है या लोग क्या मान्यता रखते हैं वो आपको बता रहा हूँ, फिर इसकी साइंटिफिक अप्रोच भी दूंगा। देखिए, शास्त्रों में कुत्ते को श्वान कहते हैं, श्वान, और धार्मिक दृष्टि से ये एक महत्वपूर्ण जीव माना गया है।
शकुन शास्त्र में कुत्तों को अत्यंत महत्वपूर्ण बताया गया है। ये शुभ और अशुभ का संकेत दे देते हैं, क्योंकि इसके इनमें सिक्स्थ सेंस होता है। जैसे बिल्लियों में होता है वैसे कुत्तों में भी होता है, गाय में भी होता है सिक्स्थ सेंस। भैरव विज्ञान तंत्र और रुद्रामल तंत्र शास्त्र ये कहता है कि कुत्ता भैरव का वाहन माना गया है, है ना। आप जब कभी भी भैरव जी की फ़ोटो देखेंगे या किसी मंदिर में जाएं तो वहाँ पर भैरव जी के समक्ष श्वान ज़रूर हाजिरी पे होता है। इसके अलावा त्रिगुणकारी श्री गुरु देवदत्त पर ब्रह्म मूर्ति जिन्हें कहा गया है, जिन्हें वैष्णव भी विष्णु का अवतार मानते हैं, जिन्हें शैव शिव का अवतार मानते हैं, उन्होंने भी श्वान को अपना गुरु स्वीकार किया है। आप उनकी फोटो देखिएगा, श्वान हमेशा उनके साथ रहेगा। देखिए, जनश्रुति है एक, मतलब लोगों की मान्यता है कि उल्लू और कौए की तरह कुत्ता भी यम का वाहन है, दूत माना गया है। और ऐसा माना जाता है कि अगर कुत्ता रात में घर के सामने रोए तो घर का या किसी रिश्तेदार की मृत्यु होने के संकेत मिलते हैं। जनश्रुति भी कहती है कि कुत्ते को रात में आत्माएं दिखाई देती हैं, वो रोते हैं और इन सब कारणों से कुत्ते का रोना बहुत खराब माना जाता है। ये जनश्रुति है, इसका शकुन अपशकुन से कोई लेना देना नहीं है। लेकिन अब पशु मनोविज्ञान, एनिमल साइकोलॉजी क्या कहती है, और उसके बाद हम आएंगे लास्ट में शकुन शास्त्र पे जो मेन है। देखिए, पशु मनोविज्ञान यानी कि एनिमल साइकोलॉजी की दृष्टि से कुत्ते का रोना क्या महत्व है, क्या महत्वपूर्ण है, ये हम जानते हैं। देखिए, कुत्ते का रोना हाउल कहलाता है, आउल नहीं, हाउल। और इसका मतलब होता है कि वो अपनी मदद के लिए किसी को पुकार रहा है। ठीक है, कुत्ते असल में भेड़ियों की प्रजाति के वंशज हैं और अपनी बात को अपने बाकी साथियों तक पहुंचाने के लिए कुत्ते हाउलिंग का सहारा लेते हैं। पशु मनोविज्ञान के अनुसार कुत्ते अकेले होने पर अपने साथी से बिछड़ जाने पर अक्सर हाउल करते हैं। पशु मनोविज्ञान ये कहता है कि कुत्ते अगर बीमार हों या बीमारी के हालत में हों या फिर उनको चोट लग जाए या वो दुखी जब महसूस करते हैं तो वो हाउल करते हैं। पशु मनोविज्ञान ये कहता है कि कुत्ते अक्सर सर्दियों की रातों में, बरसातों की रातों में जब बाकी सारे कुत्ते छुप जाते हैं या किसी जगह शरण ले लेते हैं और कुत्ते जब अकेले पड़ते हैं, उनको दुख होता है, उनको साथी की ज़रूरत होती है, तो ये भूखे रहने पर भी हाउल करते हैं। सर्दी के दिनों के अंदर वैसे भी कैलोरी की जो खपत होती है बहुत ज़्यादा हो जाती है और बरसातों में भी, तो इसलिए एनर्जी लेवल कुत्तों का गिर जाता है, जिसकी वजह से हाउल करते हैं। जब कुत्ते झुंड से अलग होते हैं या फिर जब वह किसी खतरे को महसूस करते हैं या किसी दूसरे कुत्ते को अपने झुंड की ओर आता हुआ देखते हैं तो अपने बाकी साथियों को सूचना देने के लिए हाउल करते हैं।
कुत्ते झुंड में रहते हैं, अगर कोई बाहरी कुत्ता अगर उस झुंड में जगह लेने की कोशिश करे तो उसे वो नहीं देते। अगर ऐसा कोई दूसरा कुत्ता रात में उनके इलाके में आ जाए तो हाउल करके उसे भाग जाने की चेतावनी देते हैं। ये भी हमारी तरह जीव है। अगर हमारे घर में कोई अनजान व्यक्ति घुस आए तो क्या आप उसे घुसने देंगे? नहीं। अब ये जानते हैं शकुन शास्त्र क्या कहता है। शकुन शास्त्र के अनुसार कुत्ते का रोना शगुन अपशकुन का संकेत माना गया है, पक्का। कुत्ते के क्रियाकलापों को देखकर भविष्य में होने वाली अच्छी बुरी घटनाओं का अंदाजा लगाया जा सकता है। कुत्ते के रोने को लोग अमांगलिक कहते हैं, जिससे सावधान होकर पितृलोक में मृत आत्माओं के जाने के लिए कहा गया है, वो राह दिखाता है। देखिए, हिंदू धर्म के चार वेदों में से एक वेद है ऋग्वेद। उसमें श्वान का रोना अशुभ माना गया है। इनके रोने पर मृत्यु का संकेत मिलता है। शकुन शास्त्र के अनुसार कुत्ते का रोना अशुभ माना जाता है और इसके अलग-अलग तरीके हैं। देखिए, शुभ भी है, कुछ जगह अशुभ भी है। जब कुत्ता अगर हरे पेड़ के नीचे खड़ा होकर के आसमान की तरफ देख करके रोए तो ये समझ लीजिएगा मूसलाधार बरसात होने वाली है। अगर यही कुत्ता बरसात के दिनों में आसमान की ओर मुंह देख करके रोए तो ये समझ लीजिए बरसात बहुत कम पड़ेगी और गर्मी अत्यधिक पड़ेगी। उसका कारण है उसकी प्यास। घर के सामने घर की ओर मुंह करके अगर कोई कुत्ता रोए तो उस घर पर किसी प्रकार की विपत्ति आने वाली है, ऐसा खतरा बनता है। घर के किसी सदस्य की स्थिति रोगों के कारण खराब हो सकती है अगर रात्रि के समय कुत्ता घर की तरफ मुंह करके रोए। मान्यता है कि घर के सामने सुबह के समय अगर यदि कुत्ता रोए तो उस दिन किसी भी महत्वपूर्ण काम को नहीं करना चाहिए, अन्यथा सुबह के समय अन्यथा अनिष्ट फल की प्राप्ति होती है। यदि किसी मकान की दीवार पर कुत्ता रोते हुए पंजे मारे तो उस घर में चोरी की संभावना बन जाती है। यदि रात के समय मकान की ओर मुंह करके कुत्ता रोते हुए मिले तो उस घर पर संकट आने की संभावना बनती है और ऐसी संभावना भी बनती है कि कुछ अनिष्ट होगा। जब कुत्ता चौराहे पर, बीच चौराहे पर आकर रात में आसमान की तरफ देख करके रोए तो ये समझ लीजिए कि वहां पर यम की स्थिति बनती है कि किसी के पास में डेथ होने वाली है, जिसकी वजह से वो देख करके घबरा गया है। ऐसी बहुत सारी बातें हैं जो कुत्तों को इंडिकेशन देने पर मजबूर करती हैं, क्योंकि इनके अंदर सिक्स सेंस होता है। यही सेंस गाँव, गायों में भी होता है। गायें आप देखिए, अगर किसी इस प्रकार की एनर्जी को देख लेती हैं तो वो एकदम चमक जाती हैं। और कुत्ता जो है वो केतु का प्रतीक माना गया है और केतु सबसे ज़्यादा आकाश तत्व को बिलोंग करता है। तो कुत्ता वैसे नॉर्मल अगर भौंके चिल्लाए कोई प्रॉब्लम नहीं है, अगर कुत्ता आसमान की तरफ देखे और रोए मुंह ऊपर करके, दिक्कत तब आती है क्योंकि वहाँ से उसका कनेक्शन यमदूत या मृतात्माओं से माना जाता है शकुन शास्त्र के अनुसार। तो दोस्तों, हमने पूरी कोशिश की कि आपको पशु मनोविज्ञान के अनुसार भी, शकुन शास्त्र के अनुसार भी, जनश्रुति के अनुसार भी ये जानकारी दें कि कुत्ते का रोना क्या मृत्यु का संकेत देता है। तो देखिए, शकुन शास्त्र कहता है कि देता है, पशु मनोविज्ञान कहता है ये फालतू की बात है, जनश्रुति ये मानती है कि कुछ अशुभता ज़रूर है। अब ये विश्वास और अंधविश्वास दोनों के बीच की एक कड़ी है और ये मान्यताएं हैं। तो ऐसे ही एपिसोड्स आपके लिए बहुत रोचक जानकारी वाले लेकर के हम ज़रूर मिलेंगे और कोशिश पूरी हमारी जारी है कि हम कुछ ऐसा रिसर्च लेकर आएँ जो सिर्फ एक मत पर आधारित ना हो, उसके वैज्ञानिक मत भी देखे जाएं और ऐसे प्रयास हम आगे भी जारी रखेंगे। और कल आपसे किसी नए विषय को लेकर फिर मुलाकात होगी। तब तक अपने मित्र Kamal Nandlal को इस उम्मीद के साथ इजाज़त दीजिए कि हम सभी का आने वाला कल जो हमारा भविष्य है वो सुखद हो, स्वर्णिम हो और सुंदर हो। आप यूट्यूब पर इसे अपने चैनल को, वीडियोस को अपने कम्युनिटी में आप शेयर कर सकते हैं, आप अपने व्हाट्सएप स्टेटस में इसे शेयर कर सकते हैं, आप अपने फेसबुक पेज पे इसे शेयर कर सकते हैं, आप बहुत सारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म हैं इसे शेयर कर सकते हैं। तो अगर आप इसे आई जी टी वी, यूट्यूब में, फेसबुक पर देख रहे हो तो शेयर ज़रूर करें और जितना संभव हो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं। कल आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। नमस्कार, नमः शिवाय, हर हर महादेव।